ये movie है एक बहुत ही बड़े किंग कोबरा के ऊपर, जो इंसानों से बदला लेना चाहता था। movie की शुरुआत में हम देखते हैं एक जगह पर कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा था। यहाँ खुदाई करने पर इन्हें बहुत सारे छोटे छोटे सांप मिलते हैं, लेकिन चैंग नाम का एक आदमी इन सांपों को मार डालता है। कुछ वर्कर्स उसे सांपों को मारने से रोकते हैं और कहते हैं कि पहले दिन सांप को मारना अशुभ है, लेकिन वो उनकी बात को नहीं सुनता और सांपों को मार के उन लोगों को काम चालू रखने को कहता है। इसके बाद चैंग अपने मालिक मिस्टर ली से जाकर कहता है कि वहाँ पर बस कुछ छोटे मोटे सांप थे, अपन ने उनको मार दिया है, अब टेंशन लेने की कोई बात नहीं है। लेकिन खुदाई के दौरान उसी जगह पर एक और बड़ा सा सांप निकलता है। ये सांप यहाँ के सभी वर्कर्स को काटने लगता है, उन्हें मारने लगता है। सभी वर्कर्स इधर उधर भागने लगते हैं। मिस्टर ली को यहाँ से सही सलामत बाहर निकालने के लिए ये लोग उन्हें गाड़ी में बैठा देते हैं, लेकिन ऐन मौके पर उनकी गाड़ी भी स्टार्ट नहीं हो रही थी। वहीं चैन अब वो जेसीबी मशीन चलाने लगता है। इधर वो बड़ा सा सांप मिस्टर ली की कार के ऊपर कुंडली मारकर बैठ जाता है। चैंग जेसीबी से उस सांप को कार से उतार देता है, तभी वो सांप उस जेसीबी पर चढ़ जाता है और उस मशीन को कस के जकड़ कर चैंग को मारने की कोशिश करता है। लेकिन चैंग बड़ी कोशिश करने के बाद उस स्नेक को मशीन से नीचे गिरा देता है और उस जेसीबी मशीन के अगले हिस्से से सांप के दो टुकड़े कर देता है। यहाँ उस बड़े स्नेक का बच्चा चैंग को अपनी माँ को मारते हुए देख लेता है और फिर वो यहाँ से चला जाता है। इसके बाद हम 10 साल बाद का सीन देखते हैं। अब इस जगह पर ये ड्रीम शंघाई प्रोजेक्ट पूरा हो चुका था, जिसमें रेस्टोरेंट, होटल शामिल हैं। आज इस प्रोजेक्ट की दसवीं सालगिरह है। यहाँ पर मिस्टर ली जो इस रेस्टोरेंट के मालिक हैं, अब वो बूढ़े हो गए थे, इसलिए वो ये डिसाइड करते हैं कि अब से जो भी इस रेस्टोरेंट का प्रॉफिट होगा वो हार्ट के मरीजों के इलाज के लिए डोनेट कर दिया जाएगा। लेकिन उनके इस फैसले से उनका बेटा जेंगिया बिल्कुल भी खुश नहीं था। इसके बाद हम लिन नाम की एक लड़की को देखते हैं जो इस रेस्टोरेंट में काम करती थी और इनका नाम है जियो। ये इस रेस्टोरेंट के मैनेजर हैं। हालांकि इनकी बीवी इनसे तलाक लेना चाहती है। इधर जेंगिया अपने डैड मिस्टर ली से कहता है कि आप सारा पैसा डोनेट क्यों कर रहे हो, मैं इस होटल को चलाना चाहता हूँ। मिस्टर ली कहते हैं कि ठीक है, तुम ये बात साबित करके दिखाओ तो शायद मैं अपना मन बदल दूं। जब ये रेस्टोरेंट में आए हुए किसी कस्टमर का बच्चा इनके पास आता है और वो अपने नकली सांप को निकाल कर इन लोगों को डराने लगता है। उस नकली सांप को देखकर मिस्टर ली को हार्ट अटैक आ जाता है, क्योंकि 10 साल पहले हुए इंसिडेंट के बाद से मिस्टर ली को सांप से बहुत ज्यादा डर लगता था। जेंगिया अपने फादर को बीमार देखकर काफी ज्यादा परेशान था, क्योंकि अगर वो ठीक नहीं हुए तो उनके वादे के अनुसार इस रेस्टोरेंट का सारा प्रॉफिट डोनेट कर दिया जाएगा और जेंगिया के हाथ में कुछ भी नहीं आएगा। यहाँ हमें पता चलता है कि लिन अपनी शादी कैंसिल कर देती है, क्योंकि उसके होने वाले पति को लिन का काम करना पसंद नहीं था। इधर मैनेजर जियो को पता चलता है कि आजकल उनके रेस्टोरेंट में मछलियों की डिश काफी ज्यादा फेमस हो गई है। यहाँ लिन जियो को बताती है कि आजकल हमारे रेस्टोरेंट में आने वाली मछलियों का साइज भी नॉर्मल से काफी ज्यादा बड़ा है। यहाँ हम देखते हैं कि कुछ लोग तालाब में मछलियों के लिए ऐसे चारे डाल रहे थे जिनकी वजह से मछलियों का साइज जल्दी बड़ा हो रहा था। अगले सीन में मैनेजर जियो की बीवी अपनी बेटी लैन लैन को इस रेस्टोरेंट में लाकर छोड़ देती है, क्योंकि वो अब जियो के साथ नहीं रहना चाहती थी, वो उसे डाइवोर्स देना चाहती थी।
जब लिन इधर आ जाती है और उस बच्ची को रोता हुआ देखकर उसे चुप कराती है और उसे उसके फादर मैनेजर जियो के पास लेकर जाती है। हालांकि ये बच्ची अपने फादर से काफी नाराज थी क्योंकि इसे ऐसा लगता था कि उसके डैड की वजह से उसकी मोम ने उसे अपने से दूर कर दिया। इधर एक छोटा सा सांप इस होटल में घुस जाता है। इसी होटल में चैंग भी था, क्योंकि इसने इस होटल को बनवाने में काफी मदद करी थी, इसलिए ये इसी होटल में रहता था। इधर अय्याशियां करता रहता था। चैंग अपनी गर्लफ्रेंड के साथ होटल के एक रूम में था। जब भी उसकी गर्लफ्रेंड चिल्लाकर उसे बुलाती है, चैंग वहां जाकर देखता है तो उनके टॉयलेट में वही छोटा सा सांप था। इसके बाद चैंग सिक्योरिटी गार्ड के साथ साथ मैनेजर की भी खूब खबर लेता है और उन लोगों से कहता है कि तुम लोगों की नजर से बचकर ये सांप होटल में कैसे घुस गया, तुम्हें कस्टमर की सिक्योरिटी का बिल्कुल भी ध्यान नहीं। इसके बाद वो उस सांप को तालाब में फेंक देता है। यहाँ पर हमें पता चलता है कि उसी तालाब के अंदर और भी कई सारे सांप हैं। इधर जेंगिया को एक आदमी सलाह देता है कि आजकल मछलियों की डिश खाकर कस्टमर बोर हो गए हैं, अगर तुम्हें ज्यादा प्रॉफिट कमाना है तो कुछ नया लाओ, जैसे कि स्नेक की बनी डिशेज, इसमें बहुत प्रॉफिट होता है। यहाँ मैनेजर जियो अपनी बेटी को एक रूम में सुला देता है और लिन से कहता है कि आज रात तुम मेरी बेटी का ध्यान रखना जब तक मैं बाहर का काम देखता हूँ। लेकिन बाहर तो बहुत सारे सांप होटल की तरफ बढ़ रहे थे, जिसकी किसी को भनक भी नहीं थी। वहीं होटल में आज रात डांस का प्रोग्राम भी हो रहा था। यहाँ पर एक आदमी नशे की हालत में चैंग की गर्लफ्रेंड को छेड़ देता है। जब चैंग को ये बात पता चलती है तो वो उस आदमी को सबक सिखाने के लिए उसके पास जाता है और उसे मारने लगता है। जब यहाँ पर टॉयलेट में से बहुत सारे सांप बाहर निकलने लगते हैं, ये सब डर के मारे वहां से भागने लगते हैं। अब ऐसे ही बहुत सारे सांप होटल के अंदर घुस जाते हैं। सांप को देखकर लोगों में अफरा तफरी मच जाती है। लोग इधर उधर भागने लगते हैं। हर तरफ से बस सांप ही सांप बाहर निकल रहे थे। उनके रास्ते में जो भी आ रहा था सांप उन्हें मार डाल रहे थे। चैंग ये सब बात जाकर अपने मालिक को बताता है, लेकिन जेंगिया कहता है कि जाओ और उन सांपों को खत्म कर दो। इधर मैनेजर जियो और गार्ड अपनी जान पर खेलकर लोगों को सांप से बचा रहे थे और जहां से सांप आ रहे थे उस गेट को ये लोग बंद कर देते हैं। लेकिन चैंग अपने आदमियों के साथ उन सांपों को मारने के लिए यहाँ पर आ जाता है। मैनेजर जियो से वो गेट खोलने से रोकता है, इसलिए इनके बीच में लड़ाई होने लगती है। जब भी वो गेट टूटता है और गेट के बाहर एक बहुत ही बड़ा किंग कोबरा निकलता है। ये वही सांप था जिसकी माँ को 10 साल पहले चैंग ने जेसीबी से मारा था। किंग कोबरा चैंग को देखकर उसे मारने के लिए उसके पीछे पड़ जाता है। मैनेजर जियो ये समझ जाता है कि कोई ना कोई वजह तो जरूर है जो किंग कोबरा इन सबको छोड़कर सिर्फ चैंग के पीछे पड़ा है। वहीं चैंग किसी तरह अपनी जान किंग कोबरा से बचाकर अपने बॉस के पास जाता है और उन्हें बताता है कि हमारे होटल में छोटे छोटे सांपों के अलावा एक बहुत ही बड़ा किंग कोबरा भी है। लेकिन जेंगिया घबराने की जगह बहुत खुश होता है और वो चैंग से कहता है कि अगर तुमने सांप को जिंदा पकड़ लिया तो हम बहुत अमीर हो जाएंगे। लेकिन चैंग अपनी जान को जोखिम में नहीं डालना चाहता था। जैसे उसका मालिक उसे पैसे का लालच देता है वो ये काम करने के लिए रेडी हो जाता है, पर वो कहता है कि क्या आप उनको थोड़ा पैसा एडवांस में मिलेगा, अब उनकी गर्लफ्रेंड बहुत खर्चीली है। अब चैन अपने आदमियों को इकट्ठा करता है और उनसे कहता है कि अगर अपन लोगों ने किंग कोबरा को पकड़ लिया तो अपन लोग अमीर हो जाएंगे, अपन लोगों को बहुत सारा पैसा मिलेगा।
वहीं चैंग होटल के लोगों को किसी तरह बाहर निकालने की कोशिश कर रहा था। इसके बाद जियो अपनी बेटी को लेकर लिन के साथ होटल के बाहर आ रहा था, लेकिन उनके रास्ते में बहुत सारे सांप पड़ते हैं। हर तरफ़ से इन लोगों के पीछे सांप आ रहे थे। किसी तरह सांपों से बचकर ये लोग एक सेफ़ रूम में पहुँच जाते हैं। मैनेजर जियो कहता है कि अब हम लोग यहाँ पर सेफ़ हैं, तुम लोग यहीं पर रुको, मैं बाहर जाकर बाकी लोगों को बचाता हूँ। उसकी बेटी कहती है कि आपको मेरी बिल्कुल भी चिंता नहीं है। जियो उसे समझाता है कि मुझे माफ़ कर देना मेरी बेटी, लेकिन बाकी लोगों की जान बचाना मेरी ज़िम्मेदारी है। इधर चैंग लालच में आकर अपने आदमियों के साथ किंग कोबरा को मारने के लिए ढूंढ रहा था। बाहर गार्ड भी अपनी जान पर खेलकर लोगों को सांप से बचाकर यहाँ से बाहर निकाल रहा था। यहाँ मैनेजर जियो भी अपने मालिक को देखने के लिए आता है, लेकिन उसके बॉस का बेटा उल्टा मैनेजर जियो के ऊपर गुस्सा करता है और उससे कहता है कि तुम इस होटल के मैनेजर हो, तुम्हारे होते हुए हमारे होटल में इतने सारे सांप कहाँ से आ गए? मैनेजर जियो कहता है कि ये सारे सांप तालाब से आ रहे हैं, क्योंकि तालाब एकदम पॉल्यूटेड हो चुका था। तालाब को साफ़ करने के लिए जो भी पैसे मिलते हैं, वो पैसे तो आप जुए में उड़ा देते हैं। जेंगिया कहता है कि वो मेरे पैसे हैं, मैं चाहे उसका कुछ भी करूँ, तुम्हें क्या? इतना जलील होने के बाद मैनेजर जियो अपनी नौकरी से रिजाइन कर देता है और अपने मालिक मिस्टर ली को गुड बाय कहने के लिए जाता है। तभी जेंगिया पीछे से उसके सर पर कुछ मारता है, जिसकी वजह से वो बेहोश होकर नीचे गिर जाता है। इधर चैंग अपने आदमियों के साथ अभी भी किंग कोबरा को ढूंढ रहा था। जब भी किंग कोबरा यहाँ पर आ जाता है और चैंग के एक एक साथी को बहुत बुरी तरह से मारने लगता है। जेंगा भी यहाँ पर आता है और चैंग से कहता है कि इस स्नेक को किसी भी तरह वेयर हाउस में लेकर आओ। वहीं दूसरी तरफ़ लिन को उधर खतरा महसूस होता है तो वो जियो की बेटी को लेकर बाहर आ जाती है। इधर अब जियो को होश आता है तो वो अपने सामने मिस्टर ली को पाता है। मिस्टर ली उसे बताते हैं कि मैंने अपने बेटे और तुम्हारे बीच में जो भी बात हुई थी वो सारी बातें सुन ली। मैंने अपने बेटे को सुधारने की बहुत कोशिश करी, लेकिन वो नहीं सुधरा। तुम प्लीज़ इस होटल के सभी लोगों को सही सलामत बाहर निकालो। इसके बाद जब जियो रूम में आकर देखता है तो इधर तो उसकी बेटी और लिन नहीं थी, क्योंकि ये दोनों तो बाहर आ गई थी। यहाँ पर लिन जियो की बेटी को समझाती है कि तुम्हारे फादर तुमसे बहुत प्यार करते हैं, बस वो अपने प्यार को ज़ाहिर नहीं कर पाते। इसके अलावा लिन यहाँ पर एक कमरे में उस चारे को भी देखती है जिसे खाकर मछलियाँ जल्दी जल्दी बड़ी हो रही थी। यही चारा खाकर सांप भी जल्दी जल्दी बड़े हो रहे थे और इसी की वजह से तालाब भी पोल्यूटेड हुआ था। इसलिए लिन इन चारों में आग लगा देती है। जब यहाँ पर बहुत सारे सांप आने लगते हैं और इन दोनों के पीछे किंग कोबरा भी पड़ जाता है। उसके हमले से ये ब्रिज टूट जाता है और जियो की बेटी नीचे गिरने लगती है। जब यहाँ पर उसके फादर आ जाते हैं और उसे पकड़ लेते हैं। नीचे ही वो किंग कोबरा भी था, लेकिन जैसे ही वो किंग कोबरा उसे खाता, जियो अपनी बेटी को ऊपर खींच लेता है और इन सबको लेकर वहाँ से भाग जाता है। आगे चलकर मैनेजर जियो को एक आदमी सांप के बीच में घिरा हुआ दिखता है। वो लिन से कहता है कि तुम मेरी बेटी को यहाँ से ले जाओ, मैं उस आदमी को बचाता हूँ। इसके बाद वो तेज चिल्ला चिल्ला कर गाना गाने लगता है। उसकी बेटी लिन से पूछती है कि पापा इतना बेसुरा क्यों गा रहे हैं? यहाँ लिन उसे बताती है कि सांपों को कम दिखाई और कम सुनाई देता है, इसलिए वो ऐसी अजीब सी आवाज़ें निकाल कर सांपों का ध्यान अपनी ओर खींच रहे हैं। यहाँ जियो की बेटी लिन को बताती है कि वो अपने पापा से बहुत प्यार करती है। इधर जब सारे सांप जियो के पास आने लगते हैं तो वो दूसरी तरफ़ से जाकर उस आदमी को बचा लेता है। लिन जियो की बेटी को गार्ड के पास ले जाती है और उनसे इसे बाहर ले जाने को कहती है और खुद यहाँ पर जियो का वेट करती है। दूसरी तरफ़ चैंग और उसकी गर्लफ्रेंड और उसका मालिक, ये तीनों वेयर हाउस में ट्रैप बिछाकर सांप का इंतजार कर रहे थे और जैसे ही वो सांप इधर आता है, ये लोग उस सांप को एक बड़े से जाल में कैद कर लेते हैं। चैंग उसे गोली से मारने की कोशिश करता है, लेकिन उस सांप के ऊपर तो गोली का कोई असर ही नहीं हो रहा था। जेंगिया चैंग से कहता है कि तुमने आज तक बहुत सारे सांपों को मारा है, ये सांप यहाँ पर तुमसे ही बदला लेने के लिए आया था। इसके बाद जेंगिया अपने फादर मिस्टर ली के पास जाकर कहता है कि अब ये सारा रेस्टोरेंट मेरा हुआ, अब से मैं यहाँ पर सांप की बनी हुई डिशेस बेचूंगा और बहुत सारा प्रॉफिट कमाऊंगा। यहाँ किंग कोबरा उस जाल से बाहर आ जाता है और सबसे पहले चैंग के ऊपर हमला करता है। ये सब लोग उससे अपनी जान बचाकर भागने लगते हैं। जियो इन सबको खतरे में देखकर इनकी मदद करता है और जैसे ही किंग कोबरा जेंगिया को खाने के लिए बढ़ता है, जियो सांप के ऊपर बिजली का खंभा गिरा देता है। शौक लगने की वजह से किंग कोबरा घायल हो जाता है। उसे घायल देखकर चैंग बहुत खुश होता है और कहता है कि क्यों, क्या हुआ, अब तू मुझसे बदला नहीं लेगा? जब ही किंग कोबरा उठ जाता है और चैंग को जकड़ लेता है और उसे मारकर अपनी माँ का बदला ले लेता है। इसके बाद वो जेंगिया के पीछे पड़ता है क्योंकि उसकी वजह से ही इन सांपों के रहने की जगह तबाह हो गई। जियो अपने मालिक के बेटे को बचाने की पूरी कोशिश करता है, लेकिन किंग कोबरा जेंगिया को लेकर पानी में चला जाता है। अब यहाँ पर जियो की बेटी और वो गार्ड भी आ जाते हैं। यहाँ पर उसकी बेटी लिन का हाथ जियो के हाथों में दे देती है और अब इन लोगों के बीच में काफी अच्छी बॉन्डिंग हो गई थी। जिस जगह पर सांप को मार के होटल बनाया गया था वो जगह जलकर तबाह हो जाती है। इसके बाद हम मिस्टर ली का सीन देखते हैं जिन्होंने 10 साल पहले इस प्रोजेक्ट की शुरुआत करी थी। किंग कोबरा आता है और मिस्टर ली को भी मार डालता है। यहीं पर ये movie एंड होती है। आप मेरे को बताना कि आपको ये movie कैसी लगी।